मुझे गर्व है अपने प्रधानमंत्री पर कि भारत के इंजीनियर्स, भारत के आर्किटेक्ट, इन सबों ने इतनी कमाल की चीज बनाई है। कभी नहीं भूलें, पुरानी बिल्डिंग सब अंग्रेजों ने बनाई है। भारत गुलाम था, मजदूर हिंदुस्तानी थे, पैसा हिंदुस्तानी था, लेकिन बनाने वाले, सोचने वाले आर्किटेक्ट सब विदेशी थे। यहां जो संसद बनी है ये ट्रू भाषा में मेड इन इंडिया है। हाँ, इसको लेकर जयराम रमेश जो rahul gandhi के बहुत नजदीकी हैं और मीडिया विभाग के हेड, उन्होंने क्या कहा है, इसे मोदी मल्टीप्लेक्स या मोदी मैरियट कहा जाना चाहिए। क्या मतलब है इसका? भारत की संसद को कांग्रेस पार्टी के मीडिया के प्रमुख ऐसे अपमानित करेंगे? Jairam Ramesh, you have got no right to insult India's parliament by saying all this. Shameful, condemnable. और इस शर्मनाक बयान की मैं पार्टी की ओर से भयंकर निंदा करता हूं। यहां वास्तुकला लोकतंत्र को खत्म कर सकती है तो संविधान को फिर से लिखे बिना ही प्रधानमंत्री इसमें सफल हो गए। इतना विस्तारित जगह है, आप जाइए बात करिए। तो जयराम रमेश को बोल रहे हैं मुझे घूमने में दिक्कत हो रही है। तो संसद, नई संसद सभी सांसदों के लिए बनी है। जयराम रमेश तो आजकल लोकसभा के मेंबर रहे नहीं है, उनको घूमने में दिक्कत होती है या दिखावा करते हैं। उसके कारण ये भारत की पूरी शिल्पकला, वास्तुकला, मजदूरों की मेहनत, जो डिजाइन हुआ है वो कितनी बड़ी उपलब्धि है भारत के वास्तुकला की, शिल्पकला की। हम समझते हैं उनकी परेशानी दूसरी है कि वहां पर गरुड़ चिन्ह क्यों है, वहां पर हाथी क्यों दिखाया गया है, वहां पर भारत की जो पूरी सांस्कृतिक परंपरा उसकी झलक क्यों दिखाई पड़ती है। उनकी ये परेशानी है। उसके अंदर तो बिल्कुल आदिकाल से आज तक भारत की विविधता की भी झलक है, भारत की वैज्ञानिक ऊंचाई की भी झलक है। तो बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है। और ये मैं कहना चाहता हूं कि कांग्रेस पार्टी ने इसका विरोध किया था, इस पूरे प्रोजेक्ट का।
Priyanka ji ने किया था, rahul gandhi ने किया था, कांग्रेस के लोगों ने कई PIL करवाया सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट में, सब डिसमिस हुआ। तो मोटी बात यह है मित्रों कि इनको नई संसद से परेशानी नहीं है, इनको नरेंद्र मोदी से परेशानी है।